नेक्स्ट हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव। यहाँ पर एक बढ़िया सा क्वेश्चन दिया है। The graph given below depicts a neutralization reaction. Acid react करेगा अल्कली के साथ और आपको देगा सॉल्ट एंड वाटर। कोई एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो रहा है जिसमें एसिड एंड बेस को मिलाया गया है। The pH of a solution changes as we add excess of acid to an alkali. अब आपने अल्कली में एसिड डालते गए तो क्या हुआ, जो पीएच है ये चेंज होता गया। सो, जैसे ही आपने एसिड में अल्कली को डाला तो वैसे वैसे क्या हुआ, जो अल्कली था, जो बेस था, उसका जो पीएच लेवल है ये नीचे आता गया। ठीक है, तो अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है which letter denotes the area of the graph where both acid and salt are present. तो इस ग्राफ के तहत वो कौन सा पॉइंट होगा, वो कौन सा एरिया होगा जहाँ पर आपको सॉल्ट मिलेगा एंड एसिड भी आपको मिलेगा। तो देखिए ग्राफ को थोड़ा ध्यान से देखिए। पहले हमारे पास कोई अल्कली था, अल्कली का मतलब होता है स्ट्रॉन्ग बेस, तो जिसका पीएच वैल्यू 14 होगा। आपने इसमें क्या किया, जो एक्सेस एसिड था उसको आपने डालना शुरू किया। तो जैसे ही आपने इसके अंदर एसिड को डाला तो धीरे-धीरे करके जो पीएच लेवल है ये कम होता गया, कम होता गया, कम होता गया एंड फाइनली यहाँ पर पहुँचा। तो इस पॉइंट पर आप देख सकते हो यहाँ पर जो पीएच की जो वैल्यू होगी ये तकरीबन जीरो से ज़्यादा है और सेवन से कम है। यहाँ पर ये तकरीबन, अ, दो या फिर तीन होगा, जो पीएच का वैल्यू तकरीबन दो या फिर तीन होगा। तो इस रेंज पर हमें सॉल्ट मिलेगा एंड इसके साथ-साथ एसिड भी हमें मिलेगा। तो ये हमें क्वेश्चन में पूछा था और इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि इस डी पॉइंट पर आपको सॉल्ट मिलेगा एंड इसके साथ-साथ आपको एसिड भी मिलेगा। तो यहाँ पर हम ये ध्यान देंगे कि जब कोई एसिड के साथ कोई भी बेस अगर रिएक्ट करता है तो हमें मिलता है salt with water. This is called neutralization reaction.